In this module, we will discuss type of genetic variations, and in this module especially we will discuss gynandromorph and intersexes. First of all, what are gynandromorph? Gynandromorph actually ये एक ऐसी सिचुएशन है जिसके अंदर एक ही इंडिविजुअल्स के अंदर मेल और फीमेल करेक्टर्स दोनों ही मौजूद होते हैं। अब ये जो मेल और फीमेल करेक्टर्स हैं इनकी जो डिवीजन है वो ट्रांसवर्स भी हो सकती है या फिर मेल और फीमेल करेक्टर मोज़ेक मैनर के अंदर डिस्ट्रीब्यूट हुए होते हैं। फॉर एग्जांपल, अगर हम सेकंड केस देखें, यानी जिसके अंदर जो करेक्टर्स हैं वो मोज़ेक मैनर के अंदर डिस्ट्रीब्यूट होते हैं, तो उस केस के अंदर जो करेक्टर की जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो सिमेट्रिकल होती है। अब ऐसा क्यों होता है, इसकी बहुत सारी रीजंस हैं, लेकिन जो इसकी कॉमन रीज़न कंसीडर की जाती है वो अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन है क्रोमोसोम्स की। यानी ऐसे एनिमल्स जिनके अंदर ये फिनोमेना पाया जाता है, फॉर एग्जांपल बटरफ्लाइज के अंदर पेपिलो जो जीनस है इसके अंदर ये कॉमन है। अगर हम करैक्टर्स देखें तो जैसे कि इस तस्वीर के अंदर देखा जा सकता है, एक तरफ मेल करैक्टर्स मौजूद हैं, दूसरी तरफ फीमेल करैक्टर्स मौजूद हैं। और इसकी वजह क्या है? इसकी वजह अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ क्रोमोसोम्स है, क्योंकि बेसिकली जब रिप्रोडक्शन होती है, मियोसिस हो रही होती है, मियोसिस के दौरान इस मियोसिस का जो प्रोसेस है इसके अंदर डिस्टर्बेंस होती है, जिसकी वजह से जो क्रोमोसोम है उसकी जो इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन है वो नहीं हो पाती और उसके नतीजे में ये गोनेंड्रोमॉर्फ वजूद में आते हैं। इसी तरीके से अगर हम इंटरसेक्सेस की बात करें तो इंटरसेक्सेस के अंदर मेल और जो फीमेल करैक्टर हैं वो ब्लेंड होते हैं किसी एक इंडिविजुअल्स के अंदर जो है। अब इसकी वजह क्या होती है? इसकी बहुत सारे रीजंस हैं, उसमें से एक रीज़न ये हो सकती है कि मेल टेंडेंसी और फीमेल टेंडेंसी जो जीन्स हैं जो ये अश्योर करते हैं कि कोई इंडिविजुअल जो है इसका सेक्स मेल होगा या फीमेल होगा, उसका जो बैलेंस है वो अपसेट हो जाता है। इस बैलेंस के अपसेट होने की वजह से इंटरसेक्सेस प्रोड्यूस होते हैं। इसी तरीके से दूसरी रीज़न फर्टिलाइजेशन जो है, अगर फर्टिलाइजेशन का जो प्रोसेस है उसके अंदर कोई इरेगुलरिटी हो जाए तो इस इरेगुलरिटी की वजह से इंटरसेक्सेस प्रोड्यूस हो सकते हैं। इसके साथ साथ अगर जो मियोसिस का प्रोसेस है, मियोसिस के प्रोसेस के अंदर कोई प्रॉब्लम आ जाए तो उसके नतीजे में भी इंटरसेक्सेस प्रोड्यूस हो सकते हैं।
इसी तरीके से बहुत सारे रिसर्चर्स का ये भी ख्याल है कि जो फिजियोलॉजिकल डिस्टर्बेंसेस है, बॉडी के अंदर जो डिफरेंट फिजिकल पैरामीटर्स हैं, अगर उसके अंदर डिस्टर्बेंस हो जाए तो उसकी वजह से भी इंटरसेक्सेस प्रोड्यूस हो सकते हैं। अब क्वेश्चन ये पैदा होता है कि जो बॉडी की जो फिजियोलॉजी है उसके अंदर डिस्टर्बेंस कैसे हो सकती है? तो रिसर्चर्स का ये ख्याल है कि अगर कोई इंडिविजुअल उसके ऊपर जब पैरासिटिज्म या किसी पैरासाइट का अटैक होता है तो उस पैरासाइट की वजह से, उसके अटैक की वजह से उसकी बॉडी के अंदर बहुत सारी तब्दीलियां आती हैं। ये जो तब्दीलियां हैं ये बॉडी की जो फिजिकल स्टेट है उसके अंदर डिस्टरबेंस का सबब बनते हैं और इस डिस्टरबेंस की वजह से उनके अंदर जब रिप्रोडक्शन होती है तो उस रिप्रोडक्शन का जो प्रोसेस है वो प्रॉपर तरीके से कंप्लीट नहीं हो पाता और नतीजे में इंटरसेक्सेस वजूद में आते हैं। और इसकी जो कॉमन एग्जांपल है जिप्सी मॉथ, इसके अंदर इंटरसेक्सेस जो है मौजूद होते हैं। तो हमने ये देखा कि जो गोनेंड्रोमॉर्फ है वो अनइक्वल क्रोमोसोम की डिस्ट्रीब्यूशन की वजह से पैदा हो सकते हैं। इसी तरीके से हमने इंटरसेक्सेस के बारे में देखा कि अगर मेल और फीमेल जो टेंडेंसी जीन्स हैं उसका जो लेवल है वो अगर एब्सेंट हो जाता है तो उसके नतीजे में इंटरसेक्सेस प्रोड्यूस हो सकते हैं। फिर हमने देखा कि अगर जो फर्टिलाइजेशन का प्रोसेस है या जो मियोसिस का जो प्रोसेस है उसके अंदर कोई डिस्टर्बेंस आए तो उसकी वजह से इंटरसेक्सेस प्रोड्यूस हो सकते हैं, या फिर जो फिजियोलॉजिकल डिस्टर्बेंस है जिसकी वजह पैरासिटिज्म हो सकती है उसके नतीजे में भी इंटरसेक्सेस प्रोड्यूस हो सकते हैं। और इसकी जो एग्जांपल है वो जिप्सी मॉथ है।